दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एक इदारे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड में 232 नई पोस्टें आई हैं। इन पोस्टों के लिए फॉर्म भरने की आखिरी तारीख 28 अक्टूबर 2023 है। फॉर्म ऑनलाइन भरा जाएगा और इनके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन है, जबकि एज लिमिट जो है वो कुछ में 25 साल और कुछ में 30 साल है, जबकि जो कैटेगरीज होती है उनके लिए अपर एज लिमिट में जो रिलैक्सेशन एज पर रूल है वो इसमें भी है। इसमें कंप्यूटर बेस्ड रिटन टेस्ट होना है। और जम्मू कश्मीर के अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए अच्छी बात यह है कि जम्मू कश्मीर में कंप्यूटर बेस्ड रिटन टेस्ट के लिए दो सेंटर बनाए गए हैं। एक सेंटर जम्मू में बनाया गया है और एक सेंटर श्रीनगर में बनाया गया है। मैं Zakir Malik Bhallesi हूं और बीच बीच में मैं इस तरह की इंफॉर्मेशन लेकर आपके सामने आता रहता हूं। अगर अभी तक आपने पॉजिटिव वाइब्स विद Zakir Bhallesi के पेज को फॉलो नहीं किया है, फॉलो जरूर करें ताकि आपको आने वाले वक्त में इस तरह के अपडेट्स मिलते रहें। इस वीडियो को भी आप पूरा देखें, क्योंकि इसमें मैं पूरे तरीके से बताऊंगा कि कौन से जॉब्स निकले हैं, कौन कौन सी पोस्टें हैं, उनके लिए क्या एज लिमिट है, क्या रिलैक्सेशन है, कितनी फी देनी है, उनकी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए और साथ ही साथ कब तक उनको फॉर्म जमा कराना है, कहां पे जमा कराना है, फॉर्म मिलेगा कहां पे, किस वेबसाइट पे और कब तक आपने फॉर्म जमा कराना है, ये तमाम डिटेल जो है आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी। वीडियो शेयर जरूर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इसका फायदा पहुंचे। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि बीईएल यानी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का एक इदारा है और ये जो है इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान बनाता है डिफेंस के लिए। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने 232 नई पोस्टों को नोटिफाई किया है। कौन-कौन सी पोस्टें हैं? प्रोबेशनरी इंजीनियर्स की पोस्ट है, प्रोबेशनरी ऑफिसर्स की पोस्ट है और प्रोबेशनरी अकाउंट्स ऑफिसर्स की पोस्टें हैं। अब मैं आपको एक एक करके इनकी क्वालिफिकेशन बता देता हूं। देखिए, जो प्रोबेशनरी इंजीनियर है उसकी जो क्वालिफिकेशन रखी गई है वो बीटेक रखी गई है या बीई रखी गई है, यानी बैचलर्स डिग्री है, लेकिन आपको बैचलर्स डिग्री जो है वो इंजीनियरिंग में होनी चाहिए या फिर बीएससी इंजीनियरिंग होनी चाहिए। किन किन सब्जेक्ट्स में होनी चाहिए? Electronics and communication engineering, computer science engineering और मैकेनिकल इंजीनियरिंग। प्रोबेशनरी इंजीनियर्स की जो पोस्टें हैं इनके लिए एज लिमिट 25 साल रखी गई है। इसी जॉब नोटिफिकेशन में प्रोबेशनरी ऑफिसर्स की बहुत सारी पोस्टें हैं और इनके लिए जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो एमबीए होनी चाहिए या फिर मास्टर इन सोशल वर्क होना चाहिए और इसके लिए जो एज लिमिट रखी गई है वो भी 25 साल रखी गई है। इसके अलावा प्रोबेशनरी अकाउंट्स ऑफिसर्स की पोस्टें हैं।
इन पोस्टों की जो क्वालिफिकेशन है वो सीए होना चाहिए, चार्टर्ड अकाउंटेंट होना चाहिए, लेकिन इसके लिए जो एज लिमिट रखी गई है वो 30 साल रखी गई है। एज लिमिट के बारे में यहां मैं आपको ये बता दूं कि जो भी गवर्नमेंट का रिलैक्सेशन रूल होता है वो इसमें भी एप्लीकेबल है। आप सबको मालूम है कि एससी एसटी के लिए 5 साल की छूट है, जबकि ओबीसी के लिए 3 साल की छूट है। इसी तरीके से जो एक्स सर्विसमैन हैं उनके लिए इस जॉब में 5 साल की छूट दी गई है और जो पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी में लोग हैं उनको 10 साल की एज छूट दी गई है। सिलेक्शन कैसे होनी है? तो सिलेक्शन कंप्यूटर बेस्ड एक टेस्ट होगा जो मुल्क के अलग-अलग हिस्सों में होगा। और अच्छी बात यह है कि जम्मू कश्मीर के जो अनएम्प्लॉयड यूथ हैं जो इस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे उनके लिए 2 सेंटर्स बनाए गए हैं। एक सेंटर जम्मू में बनाया गया है और एक सेंटर श्रीनगर में बनाया गया है। जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा उस टेस्ट में जो 35% मार्क्स जनरल कैटेगरी में और 30% मार्क्स रिजर्व कैटेगरी में लाएगा वही क्वालिफाई करेगा नेक्स्ट राउंड के लिए जो वाइवा होगा उसके लिए, और उसके बाद ही फाइनल सिलेक्शन होगी। आगे मैं आपको फी भी बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा फॉर्म कहां भरना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि जब भी आपने ऑनलाइन तरीके से फॉर्म भरना है आपके पास एक फोटोग्राफ होना चाहिए और अपना सिग्नेचर का भी आप फोटोग्राफ अपना रखें साथ में। और इसके साथ साथ जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, चाहे वो एज का डॉक्यूमेंट है, चाहे वो एज रिलैक्सेशन अगर आप मांग रहे हैं तो उसका डॉक्यूमेंट है, चाहे आपकी क्वालिफिकेशन का डॉक्यूमेंट है या एक्सपीरियंस का डॉक्यूमेंट है, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपने अपने पास रखने हैं, उनको स्कैन करके रखना है और आपने अपने किसी नज़दीकी सेंटर में जाना है जहां से आप अपने फॉर्म को अपलोड कर सकते हैं। और अगर आप खुद कर सकते हैं तो आप खुद भी अपने घर से ये काम कर सकते हैं। आपको ग्यारह सौ अस्सी रुपए की फी देनी है और ये फी किसको देनी है? जनरल कैटेगरी के लोगों को, ओबीसी के लोगों को, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स को, और जो बाकी कैटेगरीज हैं जैसे कि एक्स सर्विसमैन हैं, एससी हैं, एसटी हैं, पीडब्ल्यूबीडी हैं, इन सब के लिए फी को यानी ग्यारह सौ अस्सी रुपये को एग्जेम्प्ट किया गया है, यानी ये फ्री जो है ये फॉर्म भर सकते हैं, इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब फॉर्म कहाँ भरना है? तो फॉर्म आपको सिर्फ और सिर्फ देखिए किसी और पोर्टल से फॉर्म कभी भी नहीं भरना चाहिए। आजकल जो है इसका भी एक प्रॉब्लम ये हो गया है कि बहुत सारी ऐसी वेबसाइट निकली हैं जो इनडायरेक्टली तौर पर अपना फॉर्म भरवाते हैं, किसी गवर्नमेंट एजेंसी का फॉर्म भरवाते हैं। कभी भी ऐसी गलती आप नहीं करना। सिर्फ और सिर्फ जो गवर्नमेंट की वेबसाइट होती है सिर्फ उसी वेबसाइट पे आप फॉर्म भरें और सिर्फ उसी वेबसाइट पे आप पेमेंट करें। तो ये फॉर्म आपने भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की वेबसाइट पे जाना है। उस वेबसाइट पे जाके आपने स्क्रॉल नीचे करना है और नीचे होगा कैरियर्स, उस कैरियर्स में जाना है। फिर नीचे एक विंडो खुलेगी, उसमें लिखा होगा एडवर्टीजमेंट, उसमें आपने जाना है।
उसमें जाने के बाद सबसे पहले आपको एडवर्टीजमेंट दिखेगी और उसके बाद दिखेगा क्लिक फॉर ऑनलाइन सबमिशन। आपने उस पर क्लिक करना है। आपको एक यूजर नेम पासवर्ड मिलेगा, वो यूजर नेम पासवर्ड जो है आपने वहां पे जनरेट करना है और उसके बाद अपना फॉर्म फिलअप करना है। ग्यारह सौ अस्सी रुपए की फी जो है वो आपने देनी है, जबकि जिनके लिए फी एग्जेम्प्ट है उनको कुछ भी नहीं देनी है, लेकिन उनको सर्टिफिकेट जो है वो प्रोड्यूस करना पड़ेगा। अगर किसी को भी एप्लीकेशन सबमिट करने में कोई प्रॉब्लम आती है ऑनलाइन, तो उन्होंने भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने एक हेल्प डेस्क नंबर दिया हुआ है। उस हेल्प डेस्क नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। ये जो मैं दे रहा हूं स्क्रीन के ऊपर, यही वो नंबर है जिस पे आप कॉल कर सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं कि मुझे इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म भरने में और इसका क्या हल है, वो आपकी जरूर मदद करेंगे। जब मैं इस तरह की इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाता हूं तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो वीडियो तो पूरा देखते नहीं हैं, लेकिन उसके बाद जो है मैसेजेस करना शुरू कर देते हैं कि इसमें कितनी क्वालिफिकेशन है, कितनी एज लिमिट है, कितनी फी है, कहाँ पे भरना है। मेरी उनसे गुजारिश है कि वीडियो को आप पूरा देखा करें। तीन चार पांच मिनट का ही तो वीडियो होता है, उस वीडियो को आप पूरा देखा करें, आपको पूरी समझ वीडियो के अंदर ही आ जाएगी और उसके बाद आप फॉर्म भरा करें। और मैंने आपको पहले ही ये अवेयर किया कि किसी भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट से कभी भी फॉर्म ना भरें, सिर्फ और सिर्फ Government Jobs के लिए गवर्नमेंट की वेबसाइट से फॉर्म भरें। इस तरह की अपडेट्स आप तक पहुंचती रहे, इसलिए मेरी आपसे जाते जाते फिर गुजारिश है कि positive vibes with Zakir Bhalesi के फेसबुक पेज को आप जरूर फॉलो करें और मेरा एक यूट्यूब है Zakir Malik Bhallesi, उस पर भी मैं वीडियोस अपलोड करता हूं और इसी तरीके के अपडेट देता हूं। आपसे गुजारिश है कि उसे भी सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर जरूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, आदाब।